दोपहर तक sponsored by Kautilya Academy, Rewa.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका vindhyatimes में। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों को लेकर हाजिर हुए हैं। बात कर लेते हैं पहली खबर की। Madhya Pradesh के गुना जिले के मृगवास इलाके में तीन नाबालिग बहनों की डूबने से मौत हो गई। बताया जा रहा है कि सड़क के लिए यहां गड्ढा खोदा गया था, इसी में तीनों बहनें डूब गई। तीनों अपने खेत पर जाने के लिए निकली थी। तीनों का पता तब चला जब घर वाले उन्हें ढूंढने निकले। तीनों के शव गड्ढे में तैरते हुए दिखे। आपको बता दें कि कुंभराज में तीनों के शव का पोस्टमार्टम किया गया। पुलिस के मुताबिक मृगवास इलाके के कढ़िया गांव की तीनों बहनें बताई जा रही हैं और दोपहर में अपने खेत पर जाने के लिए निकली थी। वहीं पर गांव में सड़क निर्माण कर रहे ठेकेदार द्वारा आपको बता दें कि गड्ढा खुदवाया गया था, जिसमें बारिश की वजह से पानी भर गया था। बताया जाता है कि यह तीनों बच्चियां उसी में डूब गईं। पुलिस ने इस घटना को लेकर बताया कि प्रथम दृष्टया में ऐसा लगता है कि शायद लड़कियां खेलते वक्त फिसलकर गड्ढे में गिर गई। पुलिस का कहना है कि मामले की आगे की जांच की जा रही है। बता दें कि तीनों बच्चियां एक ही परिवार की थी, जिसमें से दो बच्चियां सागर नाम के युवक की थी और एक बच्ची उसके भाई राकेश की थी। थाना प्रभारी राजेंद्र चौहान का कहना है कि घटना के बाद से पुलिस पूरे मामले की जांच करने में जुटी हुई है। पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया गया है। एक साथ तीनों बहनों की मौत से पूरे गांव में मातम पसर गया है। बेहद ही दुखद है और गांव वाले भी इससे दुख में डूबे हुए हैं। बात कर लेते हैं दूसरी बड़ी खबर की। तो आपको बता दें कि Madhya Pradesh के दमोह में गो तस्करों द्वारा पुलिसकर्मियों पर फायरिंग करने का सनसनीखेज मामला सामने आया है। इस वारदात में पुलिसकर्मी बाल बाल बच गए। पुलिस ने गो तस्करों के कब्जे से एक कंटेनर बरामद किया है, जिसमें 100 के करीब गोवंश भरे हुए थे। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। आपको बता दें कि Madhya Pradesh के दमोह जिले की यह घटना है। यहाँ कुम्हारी थाना क्षेत्र में पुलिस रात में गश्त कर रही थी, तभी वहां संदिग्ध बाइक सवारों की पुलिसकर्मियों की नजर पड़ी। पुलिसकर्मियों ने जब बाइक सवारों को रोकने के लिए कहा और रोकने की कोशिश की तो संदिग्ध बाइक सवारों ने पुलिसकर्मियों पर फायरिंग करना शुरू कर दिया। गनीमत रही कि इस फायरिंग में कोई पुलिसकर्मी घायल नहीं हुआ। वहीं आरोपी फायरिंग करते हुए मौके से फरार हो गए। इसी दौरान वहां एक कंटेनर आया और उसमें लाठी डंडे और हथियारों से लैस 8-10 लोग सवार थे।
इन लोगों ने भी पुलिसकर्मियों के साथ बदसलूकी की और मौके से भाग खड़े हुए, जबकि कंटेनर को मौके पर ही छोड़ गए। पुलिसकर्मी ने जब कंटेनर को खोलकर देखा तो उसमें गोवंश भरे हुए थे, जिसके बाद पुलिस को पूरा मामला समझते देर नहीं लगी। आखिरकार क्यों बाइक सवारों ने कंटेनर में सवार लोगों ने उन पर हमला किया, इस बात की समझ पुलिस को हुई कि गोवंशों की तस्करी हो रही थी, इसलिए उन पर हमला किया गया। पुलिसकर्मियों ने डायल 100 से पुलिस थाने में सूचना दी, जिसके बाद पुलिस बल मौके पर पहुंचा और मवेशियों से भरे ट्रक को अपने गिरफ्त में ले लिया। गाड़ी के करीब 100 गोवंश बरामद हुए हैं। माना जा रहा है कि गोवंशों को, आपको बता दें कि इन्हें गोवंशों का तस्करी हो रहा था। पुलिस के मुताबिक ये कंटेनर उत्तर प्रदेश का है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है और आप आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है। बहुत बहुत धन्यवाद।
दोपहर तक sponsored by Kautilya Academy, Rewa.